हम अभी तक बात कर रहे थे कि गूगल एक बेतरीन सर्च एंजन है लेकिन वो बेतरीन कैसे है ये भी हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर तो गूगल पैसे नहीं लेता अपने अर्गानिक सर्च के ये हमने पहले भी जिकर किया और गूगल पे अगर आपने पैसे दे कर कुछ करना है तो वो आप अड्स लगा सकते है लेकिन हमें ये भी अंडर्सेंड करना ज़रूरी है कि गूगल अपने बिजनस को लेकर कितना सीरियस है और इसी वज़ा से गूगल खुद ये गाइड करता है कि वो कैसे अपने इंजन को बेतर करते हैं कैसे अपनी क्यूरी को बेतर करते हैं और उनका क्या प्रोसीजर है तो इस पे हम थोड़ी सी नज़र डालेंगे कि क्यों Google बेतर है और क्या वज़ा है कि Google बेतर से बेतर होता जाता है Google के बेतर होने के सबसे बड़ी वज़ा यह है कि उसके पास हजारों के दिदाद में इंजीनियर्स हैं जो कि मसलसल उनके अलगरिजम को बेतर करते हैं और इस बेतर करने के तरीके को वो एक प्रासेस में डालते हैं उस प्रासेस के तहद वो मरहला वार टेस्टिंग के बाद अप्रूवल में आती है और अप्रूवल के बाद वो पबलिक को दिखाए जाती है यह मरहला वार टेस्टिंग कैसे होती है यह वो अपने डिफरेंट अपनी डिफरेंट यूजर्स के साथ वो किस तरह से इसको टेस्ट करते हैं, वो उसमें तीन बड़ी चीज़ें मजूद हैं, सबसे पहली वो फोकस करते हैं यूजर के अपर, अगर आपने कभी गोर किया हो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टन गूगल के लिए उसका यूजर है, और इसलिए वो ना तो आपको कभी कोई आड दिखाता है, जब उसके बास कोई आड ना हो, और नहीं वो आपको कभी एक्टा चीज़ दिखाता है, जब उसके बास कुछ दिखाने के लिए ना हो, आप गूगल डाट कॉम पे जाते हैं, और उस पे आप सरच करते हैं, उसम तो यूजर्स के लिए, क्योंकि वह सर्च एंजिनु यूजर्स के लिए बनाता है, तो उसको लगता है चे यूजर्स से ही यूपिइनिndल लेना बहुत जरूरी है। यूजर के टेस्ट में उसका पहला टेस्ट ही होता है कि वो बहुत सारी जो सिजेशन्स लेकर आते हैं उनके इंजिनियर्स के हमें ये करना चाहिए या हमें वो करना चाहिए अपने इंजिन को भेतर बनाने के लिए उसमें वो उन टेस्ट को एक एकस्टरनल टीम या एक बाह तो स्पेस्ट को देखकर वो जो टेस्ट करते हैं वो बताते हैं कि फूर आ एकंपल हमें यह चीज अची लगी फूर ए चीज़ होarshsie लगी कि लिए पर्परमव. इस छेकलिस्ट के सूरत के वी चीज़ुति self के सामने आ जगता यह और गूगल जब अपनी चीज़ते हैं ब impress इसके साथ वो एक और टेस्ट भी करता है वो टेस्ट यह है कि उनको एक ही चीज के दो वरिजन दिखाता है इसको नॉर्मली इंगलिश में A-B टेस्टिंग भी भोलते हैं आपके बास एक पेज एक शकल में है और वो ही पेज आपके बास दूसी शकल में है अब वो क्या करता है कि वो बाहर के लोगों को यह दो इमजिस दिखाता है साइड बे साइड वो कहता है कि यह रिजल्ट हमने ऐसे भी दिखाना है और ऐसे भी दिखाना है आप एक result चूस कर लें और आप ये बताएं कि आपको बेतर क्या लगता है वो जो evaluators हैं जो टेस्ट करने वाले लोग हैं वो evaluate करते हैं कि हमें ये number A बेतर लग रहा है या number B बेतर लग रहा है इस बेस पे Google मजीद उनको अगेंग जो चीज़ें उसको अच्छी लगती हैं जो लोगों को अच्छी लगती हैं वो आगे लेके जाता है और जो नहीं अच्छी लगती है वो उसको दोबारा review में डालता है या उसको totally reject भी कर सकता है तीसी चीज़ गूगल क्या करता है गूगल पबलिक के साथ भी टेस्ट करता है तो वो टेस्ट क्या है वो जो दो चीज़ें उसने अपने evaluators को दिखाई वो वैसे ही दो results users को भी दिखाता है ये आम लोगों को पता नहीं चलता कि उनके साथ कब experiment हो रहा है और कब नहीं हो वो experiment होते हुए होता ये है कि आपको कभी कुछ फीचर नजर आ जाता है और बाब में वो नजर नहीं आता तो गूगल इसको इस ताना से manage करता है कि वो आदी traffic या कुछ traffic का हिस्सा वो एक नए version पर डालता है ताके जब लोग उसको visit करें google.com open करें तो वो उनको एक नया feature नजर आजे वो कुछ हिस्सा traffic का उस नए feature को देखके कैसे react करता है वो उसको लेकर कैसे बात करता है उसमें इस सारी चीज़ें google monitor कर रहा होता है और उसके साथ साथ वो graph देखता है कि हाँ अगर हमने उसको ये चीज़ दिखाई तो हमारी graph या activity उपर गई है और दूसरी ज क्या बेतर है और क्या बेतर नहीं है इस सारी चीज़ें मिलने के बाद जब एक collective decision आता है कि सबके test results भी आ जाते हैं और उसमें engineers की opinion भी आ जाती है वो सब बैठ कर ये decide करते हैं कि कौन सा feature आगे जाएगा कौन सा feature reject होगा या किस feature को हमें दुबारा मौका देना चाहिए और बैसे मज़ीर testing की जरूरत है कि हमें इसको देखते हुए बेतर करना है search engine को इन सारी चीज़ों को लेकर Google अपने search engine को बेतर करता है और ये एक example है या ये एक आप कहलें guarantee है Google की तरह से कि वो इसके बगार अपने engine को effect नहीं होने देता तो इससे ये बात साबित होती है कि Google अपने business को लेकर बहुत serious है और कोई भी Google को convince नहीं कर सकता कि आप क्या चीज़ लाँच करेंगे या कैसे लाँच करेंगे क्योंकि Google ये कहता है कि हम advertising sell करते हैं हम search result sell नहीं करते हैं तो search results नहीं वो sell कर देंगे उस दिन Google के तोर पे नहीं रहेगा ये तो होगी testing की बाद लेकिन Google इसके साथ एक और काम भी करता है जो के website owners के साथ attached है वो ये कि वो उनको मौका देता है उनको guide भी करता है और उनको अपनी suggestions देता है कि आपने कैसे अपनी website को भेथर बनाना है और कैसे Google आपकी website को देख रहे है और कैसे perceive कर रहे है वो उनको search engine guidelines और ऊसके बाद Google Webmaster Tools के तहर जो कह एक tool है उनके साथ उसको guide करता है कि आपकी website में क्या क्या issues Google को मिल रहे हैं हम Google Web Master Tools के बारे में इस course में बात करेंगे इसके बाद वो एक और काम ये करता है कि वो website owners को ये बोलता है कि आपने कुछ चीज़ें नहीं करनी ये वो guidelines हैं जो Google वक्तन फ़क्तन launch करता है और हमारी कोशिश होगी कि हम इस course में इस सारी guidelines जो वो कहता है करने को और वो जो कहता है नहीं करने को हम इस course में मजद इसको मजद डिटेल में पढ़ते जाएंगे और देखेंगे कि कैसे हम अपनी websites को बहतर करते हैं आखर में Google सबसे important बात एक ये करता है कि गूगल ये कहता है कि आपको अपनी information प्रोवाइड करने का हक है तो अक्सर आपने देखा होगा कि बहुत सारी ऐसी websites गूगल पर exist करती है जो के धोके धोका देने की गरसे या जो के बजाहे नजर आ रही होती है कि ये अच्छी websites नहीं है या इनके नतायज अच्छे नहीं निकलेंगे गूगल इस चीज़ को समझता भी है देखता भी है लेकिन Google ये कहता है कि हम decide नहीं करेंगे कि आपका content कैसा है क्योंकि Google कभी भी content host नहीं करता host करने का मतलब ये है कि Google के पास वो content नहीं होता वो content आपकी website पे होता है आपने अपनी website में क्या content लिख है उसके मालिक आप है या किसी ओर ने अपनी website में क्या content लिख है वो किस तरह से अपनी information प्रिजेंट कर रहा है वो उसका मालिक वो है Google उनको नहीं ये कहेगा कि आप अपना content हटा दें या अपना content आप नहीं डाल सकते तो वो चाहे अच्छी बात है वो चाहे बुरी बात है Google ये समझता है कि दोनों का right है कि वो search engine में आए क्योंकि Google सिर्फ search results को अपने database में डालता है वो सिर्फ ये बताता है कि आपके information कहाँ पड़ी हुई है वो information अपने database में नहीं रखता और नहीं वहाँ से दिखाता है वो सिर्फ उस information का पता समझे लें या location वो आपको बताता है और वो ही maintain करता है लेकिन कुछ extreme cases में जहाँ आप Google को ये लगता है कि कुछ लोग Google को धोका देने की कोशिश कर रहे है और जानवूच के उपर आने की कोशिश कर रहे है जिसको हम black hat भी कहते हैं या grey hat भी कहते हैं तो वो grey hat technique के साथ या black hat technique के साथ जैसे ही वो उपर आने की कोशिश करते हैं Google उनको block करता है और यहां तक कि उनको delete भी कर सकता है तो Google ये सारी चीज़ें सिर्फ इसलिए करता है कि Google को ये लगता है कि जैसे जैसे वो अपना engine बहतर करेगा उसका user उसके पास आता रहेगा और जब उसका user उसके पास आता रहेगा तो वो company grow भी करेगी और पैसे भी बनाती रहेगी जो कि ultimately हर विजनस का मकसद होता है